जब विचारने वाली वस्तुएँ विलीन होने लगती हैं, तब विचारने वाला मन भी विलीन होने लगता है। जैसे कि जब मन विलीन होता है तो वस्तुएँ विलीन हो जाती हैं। अब देखिए, विचारने वाली वस्तुओं का मतलब है विचार, क्योंकि वस्तुएँ अपने आप में खाली हैं। मन उनके साथ तादात्म्य जोड़कर ही विचार पैदा करता है। मन है ही विचारों के कारण। अगर विचार नहीं है तो मन नहीं है, अगर मन नहीं है तो विचार नहीं है। एक उदाहरण के ज़रिए समझते हैं इसे। एक बार राजा जनक के महल में एक साधु आया, वो उनके पास रुक गया। रात को क्या हुआ कि महल में आग लग गई। राजा जनक बाहर जाकर खड़े हो गए। तब साधु भी वहाँ आया, लेकिन उसे कुछ याद आया तो वो भागता भागता जलते हुए महल के अंदर की तरफ चला गया। जब वो बाहर आया तो राजा ने पूछा, क्या हुआ था? तो उसने कहा कि मेरी ये लंगोटी अंदर रह गई थी। यह सुनकर राजा जनक हंसने लगे और उन्होंने कहा कि तुमने संन्यासी होकर भी सारे संसार को अपने साथ ले रखा है और मैंने संसारी होकर भी पूरे संसार को छोड़ रखा है। क्योंकि उस साधु ने क्या किया, देखिए, उसने एक छोटी सी वस्तु से भी इतना तादाद, इतना मोह जोड़ रखा था कि उसके लिए वो पूरा संसार था, जबकि राजा महल में रहते हुए भी महल से अलग था। पूरा महल जल रहा था लेकिन उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। तो सेंगसेन जो बोल रहे हैं कि मन है वस्तुओं के कारण, वो वस्तुएं बाहरी वस्तुएं नहीं, बल्कि उन बाहरी वस्तुओं को हमारा मन कितना अर्थ दे रहा है, उनके साथ कितना मोह रख रहा है, उसकी बात हो रही है। वस्तुएं मतलब विचार। हो सकता है आप संसार में रहते हुए भी विचारों से खाली हों, और उस साधु की तरह हो सकता है आप संन्यास लेते हुए भी विचारों से भरे हुए हों। फिर वो कहते हैं, विचारने वाली वस्तुएं अगर ना हो तो मन नहीं है, अगर मन नहीं है तो विचार नहीं है। ये जैसे कृष्णमूर्ति जी कहा करते थे, विचार ही विचारने वाला है। The thinker is the thought, the thought is the thinker. विचार ही मन है, मन ही विचार है। अगर एक नहीं है तो दूसरा भी नहीं होगा। हमें लगता है कि हमें विचार आते हैं, तभी तो आप कहते हैं कि मुझे ये विचार क्यों आया, मुझे गुस्से का विचार क्यों आया। हम समझते हैं कि गुस्से का विचार मुझसे अलग है, लेकिन ये कहते हैं कि आप ही गुस्से का विचार हो, वो विचार ही आप हो, दोनों एक हैं, अलग नहीं। तभी कह रहे हैं कि विचार खत्म हो जाएंगे तो मन खत्म हो जाएगा, अगर मन नहीं होगा तो विचार नहीं होंगे। ये दोनों अलग चीज़ें नहीं हैं, एक ही हैं। ये भूल है कि हम विचार को खुद से अलग कर देते हैं। हमारा तो अस्तित्व असल में कुछ है ही नहीं। विचारों के समूह से ही हमें भ्रम होता है कि मैं जैसी कोई चीज़ है, और इसी मैं के ख़त्म होने का ही ये रास्ता है, मन के खाली होने का रास्ता। और जब ये भ्रम दूर हो जाएगा, मतलब कि मन खाली हो जाएगा, तो भीतर मैं जैसा कोई केंद्र नहीं बनेगा। तो उसी को हम कह देते हैं बोध, क्योंकि भीतर कुछ मैं नहीं बचा, या कह लीजिए अहंकार बिल्कुल शून्य हो चुका है। इसी को श्री कृष्ण ने गीता में मुनि कहा था, जो हम आगे की पंक्ति में समझेंगे। उन्होंने कहा था कि मुनि को कर्म फल दूषित नहीं कर पाते, क्योंकि उसके भीतर कुछ मैं जैसा है ही नहीं। वही आगे की पंक्तियां हैं। वस्तुएं कर्म बन जाती हैं मन के कारण, मन है वस्तुओं के कारण। अब देखिए, वो जो मुनि है, मतलब जिसका मन की गति थम गई है, अहंकार शून्य हो गया है, उसके लिए वस्तुएं कर्म नहीं बनेंगी, उसका कोई कर्म फल नहीं बनेगा, क्योंकि भीतर कुछ गति है ही नहीं जो कि उसे कर्म बनाएगी। कर्म बनाएगी मतलब उससे तादात्म जोड़ेगी, जो तादात्म आगे जाकर अपना फल दिखाएगा, तो उसे कर्म फल भी नहीं लगेगा। और अगर मन से तादात्म नहीं गया तो भौतिक वस्तु त्यागने का कोई मतलब नहीं बनता, क्योंकि असल में जिस चीज़ ने कर्म बनाने हैं वो तो विचार हैं, वो तो अब भी आपके भीतर वैसे के वैसे ही हैं। आगे कहते हैं, इन दोनों के संबंध को समझो और मूल आधार सच्चाई शून्यता की एकता को भी। इन दोनों के संबंध को तो हम देख चुके हैं कैसे थिंकर और थॉट, विचार और विचारने वाला बनते हैं, और इनकी मूल आधार सच्चाई, मतलब अगर ये दोनों ना हो, वो जो खालीपन आता है जिसमें बोध होने की संभावना होती है, उसको समझने की बात कर रहे हैं। वो सिर्फ और सिर्फ तभी संभव है जब आपके भीतर वो अनुभव के रूप में अवतरित होगा, वरना तो वही जैसे ये कहते हैं कि शब्दों में ही उलझे रहेंगे।
आगे कहते हैं, इस शून्यता में दोनों एक हैं, किसी की पहचान नहीं की जा सकती, दोनों की अपनी पूर्ण दुनिया है खुद में। अब देखिए, ये बहुत सी चीज़ें, लगभग सारी ही चीज़ें ये जो बोल रहे हैं, ये गहरी समाधि के अनुभव हैं। अगर हम समझना चाहें भी इन चीज़ों को तो तब तक नहीं समझ सकते जब तक हमें कुछ उस तरह का थोड़ा बहुत अनुभव ना हो जाए। शब्दों से हम थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगा सकते हैं, लेकिन उसका कुछ अपने आप में फ़ायदा नहीं होगा। अब इन पंक्तियों को देखिए, इनको रमन महर्षि बार बार अपने प्रवचनों में दोहराया करते थे। वो कहते थे कि गहरी नींद में शब्द और आकार और मन तीनों खो जाते हैं। Name, form and mind disappear. ये पंक्तियाँ उसी चीज़ की ओर इशारा कर रहे हैं। किसी की पहचान नहीं की जा सकती, दोनों की अपनी पूर्ण दुनिया है खुद में। अगर आप भद्दा और सुंदर में भेदभाव नहीं करते हो तो आप पक्षपात और विचार की तरफ आकर्षित नहीं होंगे। ये तो हम पहले भी कर चुके हैं। आगे कहते हैं, इस महान रास्ते पर चलना ना आसान है ना कठिन, परंतु सतह पर जीने वाले डरपोक और संकल्पहीन होते हैं। वो जितनी जल्दी चलते हैं वो उतनी धीरे चलते हैं। मोह की कोई सीमा नहीं। बोध के विचार से मोह भी रास्ते से भटकना है। आसान, कठिन, ये मन की ही तो परिभाषाएं हैं। जब विचार ही नहीं होंगे तो क्या आसान क्या कठिन। लेकिन सतह पर जीने वाले, मतलब विचारों से भरे हुए, उन्हें कुछ साफ दिखाई नहीं देता, इसलिए वो इस धुंधली दृष्टि से जो कुछ भी करेंगे वो उन्हें मार्ग से और दूर ही लेकर जाएगा। इसीलिए कहा है कि जितनी जल्दी वो करेंगे उतनी धीरे वो चलेंगे, क्योंकि जल्दी करना अपने आप में एक प्रयास है। कुछ पाना है, कुछ जल्दी है कि उत्तर मिल जाए, ये हो जाए, वो उतना उन्हें असल में दूर कर देगा, क्योंकि रास्ता है ही मन को खाली करने का। अगर आप प्रयास कर रहे हैं, वो प्रयास आपको और ज़्यादा क्रिया से भर देगा।